नमस्ते बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा सात, विषय सामाजिक विज्ञान, पाठ पाँच, छत्तीसगढ़ के छोटे एवं बड़े उद्योग। बच्चों, छत्तीसगढ़ में वन, खनिज और भूजल जैसे प्राकृतिक संसाधनों का असीम भंडार है। पिछले कुछ वर्षों से छत्तीसगढ़ में उद्योगों का निरंतर विकास हो रहा है। आज हम छत्तीसगढ़ के छोटे एवं बड़े उद्योगों के बारे में चर्चा करेंगे। बच्चों, पहले हम जानते हैं लघु उद्योग के बारे में। लघु उद्योग वे इकाइयाँ होती हैं जो मध्यम स्तर के विनियोग की सहायता से उत्पादन प्रारंभ करती हैं। इन इकाइयों में श्रम शक्ति की मात्रा भी कम होती है तथा वस्तुओं एवं सेवाओं का उत्पादन भी कम मात्रा में होता है। बच्चों, लघु उद्योग में खेती बाड़ी के इस्तेमाल में आने वाले औजार जो कि हाथ और जानवर द्वारा इस्तेमाल किए जाते हैं, घर में इस्तेमाल किए जाने वाला कूलर, एल्यूमिनियम से बनी सीढ़ी की रेलिंग जो आपने अपने घरों में देखी ही होंगी, कपड़े, जूट, चमड़े का बैग, कांटेदार तार आदि सब लघु उद्योगों के अंतर्गत आते हैं। ये सभी सामान लघु उद्योग में बनाए जाते हैं। बच्चों, लघु उद्योगों का वर्गीकरण किस प्रकार किया गया ये हम जानते हैं। लघु उद्योग का वर्गीकरण तीन प्रकार से किया गया है। पहला सूक्ष्म उद्योग, दूसरा लघु उद्योग, तीसरा मध्यम उद्योग। बच्चों, अब हम जानते हैं सूक्ष्म उद्योग क्या होता है। निर्माण उपाय के अंतर्गत सूक्ष्म उद्योग वह है जहां प्लांट एवं मशीनरी में निवेश 25 लाख रुपए से अधिक नहीं होता है। लघु उद्योग, वही लघु उद्योग वह है जहां प्लांट एवं मशीनरी में निवेश 25 लाख रुपए से अधिक किंतु 2 करोड़ रुपए से कम होता है। मध्यम उद्योग, जबकि मध्यम उद्योगों में निवेश 2 करोड़ से अधिक लेकिन 5 करोड़ रुपए तक होता है। बच्चों, देश में उद्योगों की महत्ता क्या है, आइए हम जानते हैं।
भारतीय आर्थिक विकास में लघु एवं कुटीर पैमाने के उद्योगों ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। आमतौर पर लघु एवं कुटीर उद्योगों का आशय एक साथ ही समान रूप से लगाया जाता है, जबकि इनमें आधारभूत अंतर होता है। बच्चों, हम जानते हैं कुटीर उद्योग और लघु उद्योग में किस प्रकार के क्या अंतर होते हैं। आप यहाँ देख रहे हैं, एक तरफ कुटीर उद्योग है और दूसरी तरफ लघु उद्योग। बच्चों, कुटीर उद्योग। कुटीर उद्योग तो किसी एक परिवार के सदस्यों द्वारा पूर्ण या अंशकालिक तौर पर चलाया जाता है, जबकि लघु उद्योग कोई भी उद्योग जिसमें 10 लाख से ज़्यादा व 1 करोड़ से कम लागत लगी हो, लघु उद्योग कहलाता है। बच्चों, कुटीर उद्योग में पूंजी निवेश नाम मात्र का होता है, बहुत ही कम मात्रा में इसमें पूंजी यानी कि पैसा लगा होता है, जबकि लघु उद्योग में पूंजी निवेश बहुत अधिक होता है। कुटीर उद्योग में उत्पादन प्रायः हाथ से किया जाता है और लघु उद्योगों में वेतन देकर श्रमिकों के द्वारा कार्य करवाया जाता है। बच्चों, कुटीर उद्योग परंपरागत ढंग से चलने वाले उत्पादन प्रक्रिया परिवार के सदस्यों द्वारा ही की जाती है, जबकि लघु उद्योगों में आधुनिक ढंग से उत्पादन कार्य होता है। मतलब लघु उद्योगों में अधिकतर कार्य मशीनों द्वारा होता है। बच्चों, अब हम छत्तीसगढ़ के उद्योगों के बारे में जानते हैं। बच्चों, छत्तीसगढ़ में इस्पात ढालने के कारखाने, अनेक लघु इस्पात संयंत्र, कृषि आधारित उद्योग, सीमेंट, वनोपज, कोसा उद्योग प्रमुख हैं। अनुकूल औद्योगिक वातावरण होने के कारण छत्तीसगढ़ में विशाल औद्योगिक निवेश हो रहा है। बच्चों, छत्तीसगढ़ का वातावरण उद्योग के लिए बहुत अच्छा है। यहाँ प्रचुर मात्रा में प्राकृतिक संसाधन उपलब्ध हैं, जिसके कारण यहाँ उद्योगों में विकास हो रहा है। छत्तीसगढ़ के उद्योग में प्रथम है लौह इस्पात उद्योग। राज्य में लौह इस्पात खनिज बहुतायत में होने के कारण छत्तीसगढ़ में अनेक लघु इस्पात संयंत्रों की स्थापना की गई है। भिलाई इस्पात संयंत्र देश के बड़े संयंत्रों में आता है। आप लोगों ने तो सुना भी होगा, हमारे छत्तीसगढ़ के भिलाई शहर में इस्पात संयंत्र स्थित है। छत्तीसगढ़ में देश का 15 प्रतिशत इस्पात तैयार होता है। कहाँ होता है? भिलाई शहर के इस्पात संयंत्र में।
बच्चों, अगला है विद्युत उत्पादन उद्योग। राज्य में कोयले के विशाल भंडार होने के कारण विद्युत उत्पादन संयंत्रों की स्थापना भी की गई है, जो न केवल छत्तीसगढ़ में विद्युत आपूर्ति करते, बल्कि देश के विभिन्न राज्यों को भी विद्युत प्रदान कर रहे हैं। अगला है बच्चों, सीमेंट उद्योग। राज्य में अनेक सीमेंट के बड़े कारखाने भी हैं। सीमेंट उद्योग के लिए कच्चे माल के रूप में चूना पत्थर तथा कोयले की आवश्यकता होती है, जो छत्तीसगढ़ में बहुतायत में पाया जाता है, इसलिए यहाँ अधिक सीमेंट उद्योग भी हैं। बच्चों, कोसा उद्योग। छत्तीसगढ़ राज्य में रेशम उद्योग भी काफ़ी फैला हुआ है, जिसे हम कोसा उद्योग के नाम से भी जानते हैं। छत्तीसगढ़ की कोसा साड़ियाँ न केवल भारत में बल्कि विदेशों में भी काफ़ी काफ़ी प्रसिद्ध है। बच्चों, छत्तीसगढ़ में कृषि व वन उपज आधारित उद्योग भी हैं। छत्तीसगढ़ को धान का कटोरा कहा जाता है, यह तो आपने सुना ही है। यहाँ चावल का बहुत बड़ी मात्रा में उत्पादन होता है। इसके कारण यहाँ अनेक राइस मिलें भी हैं, जो धान से चावल निकालने व पॉलिश करने का कार्य करती हैं। बच्चों, छत्तीसगढ़ में जूट की पैदावार भी अच्छी होती है, इसलिए यहाँ जूट उद्योग भी लगाए गए हैं। छत्तीसगढ़ का औद्योगिक विकास किस प्रकार हो रहा है, हम जानते हैं। बच्चों, आज छत्तीसगढ़ देश में तेजी से औद्योगिक विकास करने वाला राज्य है, क्योंकि उद्योगों के लिए आवश्यक सुविधाएं जैसे परिवहन के साधन, कुशल श्रमिक, बाजार, पूंजी उपलब्ध है। इसलिए छत्तीसगढ़ औद्योगिक विकास के क्षेत्र में निरंतर तीव्र गति से प्रगति कर रहा है। बच्चों, आशा करती हूँ आप लोगों को यह पाठ अच्छे से समझ आ गया होगा, जिसमें हमने छत्तीसगढ़ के अनेक उद्योगों छत्तीसगढ़ के अनेक उद्योगों के बारे में जाना और इसके अलावा उद्योग क्या होता है, लघु उद्योग, कुटीर उद्योग क्या है, उनमें क्या अंतर है, यह भी जाना। तो चलिए अब उठाइए पेन, गृह कार्य के कुछ प्रश्न। प्रश्न एक, सीमेंट बनाने की प्रक्रिया को अपने शब्दों में लिखें। सीमेंट किस तरह बनता है, यह आप अपने शब्दों में लिखिएगा। इसकी जानकारी आपको आपके पाठ्यपुस्तक में मिल जाएगी। प्रश्न दो, दस्तकारों द्वारा घर पर उत्पादन करने और कारखाने में उत्पादन करने में क्या अंतर है?
दोनों में आपको सोच करके अंतर बताना है बच्चों। प्रश्न तीन, चावल मिल में धान कहाँ से आता है? ठीक है बच्चों, अब हम मिलेंगे अगली कक्षा में। तब तक के लिए धन्यवाद।